दूस्तो DSLR के external flash पे जो आपको white card नजर आ रहा है इसका क्या function है तवज्जो कीजिए मेरे पास इस वक्त जो flash है ये Godox की TT600 model की flash है सो इसके जो card का function है ये मैं आपके साथ share करने लगा हूँ beginners के लिए ये वीडियो है देखिया आम तर पे जो card है ये उस वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब light को bounce करना हो light bounce क्यों करवाई जाती है सबसे पहरे तो मैं आपको ये बता तो इसका जो pose होता है इसे कम से कम 45 degree पे इसे turn कर लिया जाता है फिर जो light होती है वो direct subject पे नहीं पड़ती बलके सामने wall पे या उपर चट पे जाके reflect करती है और वो reflect की हुई light subject के face पे पड़ती है इससे क्या होता है कि light की जो harshness है वो कम से कम हो जाती है और मुख्तलिफ results हम हासिल कर सकते है so इस card का सिर्फ bouncing function है light को bounce करवाने के लिए ये इस्तेमाल किया जाता है